दोस्तों आपका टेक्निकल एनालिसिस की एक और वीडियो में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ichimoku cloud indicator के बारे में। ichimoku cloud indicator बाकी इंडिकेटर से थोड़ा अलग है क्योंकि यहाँ पर आपको ट्रिपल कंफर्मेशन मिलती है। तो मैंने Groww ऐप में निफ्टी 50 इंडेक्स को ओपन किया हुआ है। यहाँ पर आपको निफ्टी 50 का चार्ट दिख रहा है और यहाँ पर मैंने ichimoku cloud indicator को भी अप्लाई किया हुआ है। आपको इसे अप्लाई करने के लिए इंडिकेटर्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर ichimoku cloud search कर इसे अप्लाई कर लेना है। अब ichimoku cloud में हमें बहुत सारी लाइनें दिख रही हैं और एक क्लाउड भी दिख रहा है। पहली बार देखने में ये इंडिकेटर बहुत मुश्किल लग रहा है, लेकिन इसे समझना बिल्कुल आसान है और ये हमें ट्रिपल कंफर्मेशन भी देता है। अब यहाँ पर जो हमारी ब्लू लाइन है वो हमारी कन्वर्जन लाइन है और हमारी बेस लाइन का कलर ऑरेंज है और जो लाइन आपको प्राइस से पीछे देखने को मिल रही है वो हमारी लैगिंग स्पैम की लाइन है जिसका कलर ग्रीन है। अब ये इंडिकेटर हमें ट्रिपल कंफर्मेशन देता है। हमें फर्स्ट की कंफर्मेशन बीच की दो लाइनों से मिलती है। जब हमारी ब्लू लाइन ऑरेंज लाइन को नीचे की तरफ क्रॉस ओवर करती है तो इसका मतलब प्राइस ऊपर जाने वाला है। दूसरी कंफर्मेशन हमें लैगिंग स्पैम से मिलती है। लैगिंग स्पैम की लाइन 26 कैंडल पीछे चलती है और हमारा क्लाउड भी प्राइस से 26 कैंडल आगे चलता है। पहली कंफर्मेशन हमें क्रॉसओवर से मिली, दूसरी कंफर्मेशन में हमारा लैगिंग स्पैम प्राइस से ऊपर होना चाहिए। जैसे यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ तो इससे 26 कैंडल पीछे यानी यहाँ पर हमारा लैगिंग स्पैम प्राइस से ऊपर है, तो हमें दूसरी कंफर्मेशन मिली कि प्राइस ऊपर जाने वाला है। अब तीसरी कंफर्मेशन में हमारा क्लाउड प्राइस से नीचे होना चाहिए, तो यहाँ पर क्रॉसओवर हुआ, इससे 26 कैंडल आगे हमारा क्लाउड प्राइस से नीचे है, तो यहाँ पर हमें ट्रिपल कंफर्मेशन मिल चुकी है कि प्राइस ऊपर जाने वाला है और इसके बाद मार्केट भी कितनी ज़्यादा ऊपर गई है। अब हमें डाउन ट्रेंड में इसका सेम उल्टा देखने को मिलेगा। हमारी ब्लू लाइन ऑरेंज लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ क्रॉसओवर करेगी। दूसरा आपको क्लाउड प्राइस से ऊपर देखने को मिलेगा। तीसरा लैगिंग स्पैम की लाइन प्राइस से नीचे देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर भी हमें ट्रिपल कंफर्मेशन मिल रही है कि प्राइस नीचे गिरने वाला है। साइडवेज मार्केट में ये इंडिकेटर काम नहीं करता, इसलिए मार्केट में वोलेटिलिटी होना बहुत जरूरी है। इस इंडिकेटर को यूज़ करते टाइम आपको स्टॉप लॉस का ध्यान रखना है। तो I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। फिर मिलेंगे ऐसी किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।